Hello students, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो हम क्लास इलेवेंथ आरोह भाग वन से चैप्टर नंबर थर्ड appu ke sath dhai saal के एम सी क्यू कर रहे हैं और ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। और इस चैप्टर को जो लिखा है वो सत्यजीत रॉय ने लिखा है और सत्यजीत रॉय जो है एक बंगाली है और उसके साथ साथ वो एक बंगाल की फिल्म इंडस्ट्री में अपना बहुत अच्छा नाम रखते हैं और उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्म जगत के लिए काम किया, उन्हें बेहतरीन फिल्में दी। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। तो क्वेश्चन नंबर वन है, फिल्म के एक दृश्य में दुर्गा के पीछे दौड़ते दौड़ते अप्पू कहाँ पहुँचता है? तो उत्तर होगा कि फिल्म के एक दृश्य में दुर्गा के पीछे दौड़ते दौड़ते अप्पू काश फूलों के वन में पहुँच जाता है। और ये काश फूलों का वन क्या था? एक बहुत बड़ा मैदान था जहाँ पर वाइट कलर के काश फूल खिले हुए थे और वो मैदान देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो जब दुर्गा के पीछे पीछे अप्पू दौड़ा तो वो काश फूलों के मैदान में पहुंचा और वहां पर पहुंचकर उसे बहुत अच्छा लगा। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, चुन्नी बाला देवी की आयु कितनी थी? तो उत्तर होगा कि चुन्नी बाला देवी की जो आयु थी वो अस्सी वर्ष की थी। और दूसरी कमाल की बात ये थी कि इस पूरी फिल्म में जब तक ये फिल्म बनी और उसने बहुत लंबा टाइम लिया और वो इस दुनिया में रही और अपनी भूमिका उन्होंने स्वयं निभाई। इसके अतिरिक्त जो श्रीनिवास था मिठाई वाला, वो कम उम्र का था लेकिन वो चला गया दुनिया को छोड़कर और उसकी जगह उसका डुप्लीकेट लिया गया। और उसी तरीके से जो डॉग था वो भी चला गया दुनिया छोड़कर और उसकी जगह भी एक डुप्लीकेट डॉग्स के साथ काम किया गया। लेकिन चुन्नी बाला देवी जो थी वो बहुत बड़ी उम्र की लेडी थी और पूरी फिल्म में वो बनी रही। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, पाथेर पांचाली की शूटिंग हर रोज ना होने के कारण लेखक को क्या डर सताने लगा था? तो उत्तर होगा कि पाथेर पांचाली की शूटिंग हर रोज़ नहीं होती थी, बार बार शूटिंग रोकनी पड़ती थी और उसके पीछे बहुत सारे कारण थे। कुछ तो पैसा ख़त्म हो जाता था और कुछ जो था कि डायरेक्टर काम करता था तो उसको वक्त ही नहीं मिलता था। एक विज्ञापन कंपनी में ये लेखक जो थे काम किया करते थे तो उस वक्त मिलने पर शूटिंग करते थे। तो जब ये शूटिंग हुई तो लेखक को एक डर बहुत ज़्यादा सता रहा था क्योंकि इसमें दो बच्चे थे, अप्पू और दुर्गा। तो ये अप्पू और दुर्गा की भूमिका निभाने वाले बच्चे कहीं समय के साथ बड़े ना हो जाए क्योंकि फिर ऐसे फिल्म के अंदर कंटिन्यूटी नहीं रह पाती। एक सीन में तो वो छोटे बच्चे नज़र आते और दूसरे सीन में वो बड़े बच्चे नज़र आते। तो यही डर जो था लेखक को सता रहा था। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, फिल्म में इंदिरा ठकुराइन की भूमिका किसने निभाई थी? तो उत्तर होगा कि फिल्म में इंदिरा ठकुराइन की जो भूमिका थी वो चुन्नी बाला देवी ने निभाई थी। और ये चुन्नी बाला देवी जो थी सबसे बड़ी उम्र की लेडी थी इस फिल्म में, उनकी उम्र कोई अस्सी वर्ष की थी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
शूटिंग के लिए तीन रेलगाड़ियों का इस्तेमाल क्यों किया गया था? तो उत्तर होगा कि शूटिंग के लिए तीन रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया गया क्योंकि सफ़ेद काशफूलों की पृष्ठभूमि पर काला धुआं छोड़ती हुई रेलगाड़ी के साथ बहुत अच्छा सीन दिखना था, तो इसी वजह से शूटिंग के लिए तीन रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया गया। और ये तीन रेलगाड़ियाँ क्यों इस्तेमाल की गई थी? क्योंकि जब रेलगाड़ी से धुआं निकलता तो काश फूलों से भरा हुआ जो सफ़ेद बैकग्राउंड था उसके ऊपर जो ये भी साइड से रेलगाड़ी निकलती और वो काला धुआं छोड़ती तो वो सीन बहुत ही अट्रैक्टिव बनता है। इसी वजह से इस सीन में तीन रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाड़ी के बॉयलर में क्या डालना ज़रूरी था जिससे काला धुआं निकले? तो उत्तर होगा कि गाड़ी के बॉयलर में कोयला डालना ज़रूरी था और कोयला डालने से ही काला धुआं निकलता, क्योंकि जब कोयला जलता तो उससे काला धुआं निकलता, तो इसी वजह से कोयला डाला जाता था रेलगाड़ी में ताकि वो काला धुएं को निकाल सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला धुआं निकालने के लिए गाड़ी के बॉयलर में कोयला कौन डालता था? तो उत्तर होगा कि काला धुआं निकालने के लिए गाड़ी के बॉयलर में जो अनिल बाबू थे वो कोयला डाला करते थे। वो पहले से ही एक स्टेशन पहले से ही गाड़ी में बैठ जाया करते थे और वो जब मैदान आता था जहाँ पर कि उन्हें शूट करना था तो उससे पहले वो कोयला डालना शुरू कर देते थे ताकि गाड़ी में से काला धुआं निकल सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्म में कुत्ते का नाम क्या था? तो उत्तर होगा कि कुत्ते का नाम भूलो था। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूलो कुत्ते की जगह दूसरा कुत्ता क्यों लाया गया था? तो उत्तर होगा क्योंकि भूलो कुत्तों की मृत्यु हो गई थी और इसी वजह से बाकी का सीन शूट करना था और उसी से मिलता जुलता एक दूसरा कुत्ता लाया गया और उसको उसकी पीठ दिखाकर बाकी का जो सीन था वो वहाँ पर फिल्माया गया। तो इसी वजह से भूलो कुत्ते की जगह एक दूसरे कुत्ते को वहाँ पर लेकर आया गया। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, सात दिन के बाद रेलवे लाइन के पास वाले काशफूलों के मैदान में आने के बाद फिल्म का शूटिंग आरंभ क्यों नहीं कर सके? जानवरों द्वारा, क्योंकि काशफूल खा लिए गए थे और इसी वजह से अब वहाँ पर मैदान में काशफूल नहीं थे। तो यही कारण था कि सात दिन के बाद जब पूरी की पूरी जो यूनिट थी वो उस मैदान में पहुंची तो मैदान खाली था, वहाँ पर काशफूल नहीं थे। अब सीन में कंटिन्यूटी बनाने के लिए काशफूलों का होना ज़रूरी था, तो इसी वजह से एक लंबा इंतज़ार करना पड़ा कि जब तक वहाँ पर काशफूल नहीं आ जाते तब तक दोबारा शूटिंग नहीं हो सकती, तो इसी वजह से शूटिंग नहीं हो पाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शूटिंग के लिए कितनी रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया गया था? तो उत्तर होगा कि शूटिंग के लिए तीन रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया गया था। क्योंकि बार बार कंडीशन ही ऐसी बनती चली गई कि एक रेलगाड़ी के साथ शूट नहीं हो पाया, तो इसी वजह से तीन रेलगाड़ियों के साथ एक ही सीन को शूट किया गया और बाद में उसको एडिटिंग के थ्रू जोड़ दिया गया और जिससे दर्शकों को ये पता ही नहीं चल पाया कि ये एक्चुअली में एक रेलगाड़ी नहीं है बल्कि ये तीन अलग अलग रेलगाड़ियाँ हैं। तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये सभी आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर अवेलेबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.